जमुई ब्लोक्स देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा प्यार वरा नमस्कार सलाम सत्ष्रियकाल जमुई ब्लोक्स जमुई के दिल को छूता हुआ वीडियो लाता रहता है इसलिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और हो सके तो अगर आप इसे पसंद करते हैं तो इसे अपने ज्यादा से ज्यादा साथियों के बीच शेयर करें जैसा कि आप अच्छी तरह जानते हैं कि जमुई बिहार का सबसे दक्षिनी जिला है और इसकी सीमाए बिहार के जिलों के साथ साथ ज्यारकंड के देवगर और गिरिटी जिलों से भी उतनी ही लगती है इस कारण से इसकी जलवायू पर बिहार की जलवायू के साथ साथ ज्यारकंड की जलवायू का भी उतना ही प्रभाव है यह भुभाव का साथ प्रतिशत ज्यत्रफल मैदानी इलाके हैं जबकि बाकी 40 प्रतिशत ज्यत्रफल ज्यारकंड की तरह से पठारी और पहाडी ज्यत्र हैं जिसमें उसी प्रकार की जलवायू पाई जाती है अरत को बदलते मौसमों का देश कहा जाता है और जमुई भी इस परिभाशा से अचूता नहीं है इसलिए यहां की जलवायू भी बल पल पर बदलती रहे तो इसमें कोई आश्यर्ज की बात नहीं होनी चाहिए अभी सावन अपने जवानी के उफान पर है और वक्त वक्त पर मौसम बदल जाना ये आमसी बात हो गई है पिछले तीन सप्ता से जहां पर आसमान में बादलों ने अपना घेरा डाल रखा था वहीं आज सुबा से मौसम बड़ा सुहाना हो गया था और आसमान में खिली धूप निकल आई थी सुहाने मौसम होने के बाब जूद भी कोरोना महमारी के कारण बढ़े हुए लॉकडाउन के कारण बजार में हल चल बहुत कमी देखने कुद मिल रही थी और मुख्य चावराहों पर यातायात कम ही सफल हो पा रहा था लेकिन फिर भी लोग अपने च्छटों पर और अपने घरों में के आसपास में इस मौसम का भरपूर मजा ले रहे थे सुबस से ही आसमान में तेज धूप और चमक्ती हुई किरने बादलों के बीच से ऐसे दिखाई पड़ रही थी मानो सब्ताहों से बादलों के आगाउश में जख़ा हुआ आसमान आज मुक्त हो गया और लोगों की आशाएं फिर से जगने लगी ऐसा लग रहा था मानो सालों से बुखे गरीब को आज जोली भर करके खुशियां मिल गई हो मानो महीनों से कुरोना महमारी के डर से घरों में दूपके लोगों की सिसकती आशाओं के लिए एक सकारतमक्ता का संदेश ले करके आई है हालांके इस लगातार हो रही बारिशे क्रिशी शत्र को बड़ा फाइदा हुआ है और हमारी खेती बारी के काम में करने वाले क्रिशक उस दिखाई दे रहे हैं और लगातार खेती के कारियों में जुड़ गये हैं बाहर से लवटे हुए मजदूर जो बेरोजगार होते जा रहे थे उन्हें क्रिशी के रूप में एक मौसमी कारोबार राप्त हो गया है और वो इसमें मन लगा करके मेनत करने को तयार है मौसम उनका साथ दे रहा है और ऐसी आशा है कि इस बार खेती का काम अच्छी तरह होना चाहिए इस सावन के मौसम में चारो तरफ हरियाली ज़ा चुकी है और देखने में प्रकृती पूरी सुन्दर लगने लगी है साथ ही खेतों में किसानों को काम करते हुए देखकर और आगे जाते हुए रास्तों में खेतों में काम करते हुए मजदूर और किसान बड़े खुश और कंटेंट याई संतोश जनक मुद्रा के साथ दिखाई पड़ रहे हैं जिसे देख करके एक सकारात्मक संदेश मन में आता है। अमारे जिले का मौसम ना तो ज्यादा बहुत गर्म है और ना ही ज्यादा ठंड। और इस सुखद मौसम का असर सीधी सीधी हमारी अर्थव्यवस्था पर पड़ता है। क्योंकि हमारे जिले के लोग भी क्रिशी पर आधारित हैं और जीवनियापन का मुख्य तरीका क्रिशी पर ही निर्वर करता है तो थी जमुई के जलवायों की बाद आपके तरब का मौसम कैसा है आप कमेंट करके जरूर बताईएगा अगली वीडियो में आपसे कुछ और ब सबस्त्मा शुटिय।